Hello students, good morning all of you and welcome to the global world. So आज हम लोग यहाँ पर GENERAL SCIENCE के samanya vigyan के कुछ क्वेश्चंस कंप्लीट करने वाले हैं। सो फर्स्टली जितने भी स्टूडेंट चैनल पर न्यू हैं सब्सक्राइब द चैनल ताकि इसी तरीके से वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर मिलते रहें। ओके, अब ये जो क्वेश्चन है कुछ Previous Year एग्जाम्स में पूछे गए हैं और पीबी के पैटर्न पर बेस्ड है, राइट। तो आपकी जो अपकमिंग एग्जाम है उसमें samanya vigyan से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो उसी पैटर्न पर बेस्ड कुछ तैयारी हम लोग Previous Year Paper के आधार पर करने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर से कर लीजिएगा, WhatsApp GROUP में ऐड हो जाइएगा। व्हाट्सएप नंबर है, एक मिनट में व्हाट्सएप नंबर यहाँ पर लिख देती हूँ ताकि जो भी न्यू है वो एक बार से ऐड हो जाएंगे, 8770803840 पर, ठीक है। चलिए, अच्छा इसमें एक चीज़ और आप ध्यान रखिएगा, जो भी चीज़ आपको न्यू लगती है ज़रूर से आप नोट डाउन इसको कर लीजिएगा ताकि आपके नोट्स यहाँ पर शॉर्ट नोट्स बनते रहें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश का सबसे अच्छा स्रोत है जो कम से कम ऊर्जा की खपत करेगा? मतलब इतनी ज़्यादा एनर्जी की आवश्यकता नहीं होगी, मतलब हमारा बिल कम आएगा, सीधी सी बात यदि बोले, है ना। एलईडी हो सकता है, फिलामेंट लैंप हो सकता है, सीएफएल हो सकता है, फ्लोरोसेंट लैंप हो सकता है। तो शायद आपने सेवन्थ क्लास में इन बल्ब के बीच में लाइट के बीच में डिफरेंस देखा होगा। एक बार से और मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ, है ना। एलईडी वर्सेस सीएफएल का कंपटीशन है, तो यहाँ पर कुछ कंपैरिजन करके बताया गया है। आपसे किसकी बात की गई है? एनर्जी की बात की गई है। तो एनर्जी इफिशिएंट किसकी सबसे ज़्यादा अच्छी होती है? एलईडी की सबसे ज़्यादा अच्छी होती है, ठीक है। दस वाट आप यहाँ पर बोल सकते हैं, पर एट हंड्रेड बताया गया है। सीएफएल की ठीक होती है, गुड होती है। और इनकैंडिसेंट लैंप, ये जो आपके बल्ब होते हैं इनकी बात करें तो इनकी ओके ओके यानी कि एवरेज होती है। इनका जो समय होता है पच्चीस हज़ार सालों तक आप इसको चला सकते हैं, घंटे तक चला सकते हैं, पच्चीस हज़ार घंटे तक। इसको आठ हज़ार घंटे तक चलाया जा सकता है, मतलब कंटिन्यू यदि एक बात करें। और इसका जो टाइम होता है, मतलब कितने समय तक आप चला सकते हैं, बारह सौ घंटे तक, इतना इसका टाइम रहता है। अगर इसकी कॉस्ट की बात करें तो ओवरऑल का कॉस्ट जो पड़ती है one point three point one point three four dollar per year, one point seven three C F L के लिए और इनकैंडिसेंट के लिए थ्री पॉइंट ज़ीरो फाइव, ठीक है। तो अभी हमसे पूछा गया था कि सबसे बेस्ट क्या होगा, तो सबसे कम खपत कौन करेगा, यहाँ पर हमारी एलईडी करेगी। तो करेक्ट आंसर भी क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। काय का बना होता है? डायोड का बना होता है। क्या रिलीज करता है? फोटोन रिलीज करता है, ठीक है। तो इस तरीके से एलईडी सबसे बेस्ट होती है। ये थोड़ा कॉस्टली पड़ जाता है, सबसे ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है, ठीक है। सीएफएल थोड़ा सस्ता पड़ता है लेकिन एलईडी से सस्ता नहीं, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपको ध्यान रखनी पड़ेगी चीज़ें। और फ्लोरोसेंट लैंप में भी मर्क्यूरी का पारा का प्रयोग किया जाता है जो कि हमें कॉस्टली पड़ेगा, ठीक है। तो हम लोग बहुत बात कर सकते हैं कि लिस्ट अमाउंट, सबसे कम अमाउंट किसमें पड़ेगा, जो सबसे जो है एनर्जी जो है कम यहाँ पर कंज्यूम करेगा, कम उसकी खपत करेगा, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, एलईडी हो जाएगा। क्लियर हो गया। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले लो साथ के साथ।
है ना, ताकि आपकी चीज़ें क्लियर होती जाए। नोट्स ज़रूर से बना लेना, है ना, क्योंकि नए नए पैटर्न के क्वेश्चन है। देखो पूछा कहाँ से गए, सब कुछ आपकी एनसीईआरटी में से ही पूछा गया। तो अगर आप रेडी हैं तो टेंथ तक की एनसीईआरटी को ज़रूर से कंप्लीट कर लीजिएगा, साइंस की बुक को, है ना, उसमें प्लांट्स, पौधे, जितनी भी चीज़ें हर एक चीज़ को कंप्लीट कर लीजिएगा। ये आ गया आपका प्लांट से अगला क्वेश्चन। एक उभयलिंगी फूल में मौजूद चार भ्रमि कौन कौन सी है? जो बाइसेक्सुअल फ्लावर होता है उसके अंदर कोई चार पॉइंट होंगे, वो कौन कौन सी चार चीज़ें उसके अंदर पाई जाती है। आपने पुंकेसर, स्त्री केसर, ये सारी चीज़ें सुनी है, है ना। आ, कौन सा मेल पार्ट होता है, कौन सा फीमेल वाला होता है एक फूल के अंदर, ये सारी चीज़ें आपने पढ़ी है सेवन क्लास के अंदर। अभी आपसे एक बाइसेक्सुअल प्लांट फ्लावर के बारे में पूछा गया है, उभयलिंगी फूल के बारे में पूछा गया है। तो इसमें बाह्य दल होगा, पराग होगा, दलपुंज होगा और अंडप होगा। दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं, पंखुड़ी बोला है, बाह्य दल भी बोला है, अंडप भी बोला है, पुंकेसर बोला है। तीसरा ऑप्शन देख लीजिए, पुष्पकोश होता है, पुमंग होता है, है ना, पुमंग या पुंकेसर बोल लीजिए, कोई बात नहीं। दलपुंज होता है और जायांग होता है, बीजांड होता है, पराग होता है, पंखुड़ी होती है और पुष्पकोश होता है। तो अगर आप थोड़ा सा चीज़ों को भूल गए हैं तो हम लोग रिवाइज भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख लीजिएगा, इसको पूरा डायग्राम है आपकी आंखों के सामने, है ना, पूरा एक कॉमन डायग्राम हम लोग यहाँ पर सीख रहे हैं, ठीक है। ये क्या है, सबसे ऊपर ये जो होता है इस तरीके का फूल का हिस्सा वर्तिकाग्र बोला जाता है, ठीक है। ये जो नली टाइप स्ट्रक्चर है जो यहाँ तक जा रही है अंदर सेंटर तक, इसको वर्तिका बोला जाएगा, है ना। ये क्या है, अंडाशय है, ठीक है। ये आप देख लीजिएगा, ये जो पूरा हिस्सा है, है ना, फूल का जो सेंट्रल पार्ट है, ये पूरा क्या हो जाएगा, जिसको सिक्योर करके रखेगा, ये आपका अंडाशय हो जाएगा। ये जायांग है, है ना, फीमेल पार्ट की बात करें, ये आपका जायांग हो जाएगा। ये सारे क्या है, यदि आप इसको देखें तो ये सारे के सारे दल हैं, ठीक है। ये जो ये पंखुड़ी, आप इसको दल बोल सकते हैं, दलपुंज बोल सकते हैं, ठीक है। अब आगे यदि बात करें तो ये जो आपको दिख रहे हैं इस तरीके के, जो एक पौधे से दूसरे पौधे पर खिड़ते या जीवों के द्वारा या हवा के द्वारा लेकर जाए जाते हैं, है ना, ये क्या होते हैं, ये परागकोश होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, ये परागकोश होते हैं और ये जिससे जुड़े हुए रहते हैं ये क्या होता है, ये पुंकेसर होता है, ठीक है। और ये जो पूरा आप ये देख पा रहे हैं, ये पूरा क्या है, दल या दलपुंज है, ठीक है। ये बाह्य दल जो पौधे को बाहरी साइड से जब उगने वाला होता है, जब फूल आने वाला होता है, उसको प्रोटेक्ट करके रखता है। ये पुष्पासन है, इसके ऊपर आपका पूरा फूल टिका हुआ है और ये जो नली टाइप जो इससे जुड़ी हुई होगी आपके पौधे से, ये पुष्पव्रत कहलाती है, ठीक है। तो ये पौधे के भाग मैंने यहाँ पर आपको शॉर्ट में समझा दिए। बाइसेक्सुअल की बात हो रही थी तो इसका मतलब ये होगा कि दोनों पार्ट पाए जाएंगे, मेल और फीमेल दोनों के, नर और मादा जो है दोनों के पार्ट पाए जाएंगे, है ना। यानी कि उसमें परागकोश पुंकेसर का होना आवश्यक है, पुंकेसर का और स्त्री केसर के लिए हम लोग बोल सकते हैं इसका अंडाशय का होना, जायांग का होना यहाँ पर आवश्यक होगा, तभी तो हम लोग बोल सकते हैं कि दोनों गुण लाइक वाटरमेलन में होता है, है ना, कि दोनों उसके जो फूल होते हैं बाइसेक्सुअल होते हैं। तो इससे क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं कि किसमें क्या गुण होते हैं, इसका फूल कैसा होता है, तो ये सारी चीज़ें। तो अभी उभयलिंगी फूल के बारे में आपको बताना है, तो ऑप्शन में आप देख लीजिए कहाँ पर लिखा हुआ है। पुष्पकोश है इसके अंदर, बिल्कुल है, है ना, पुष्प का कोश होना चाहिए। पुमंग है, पुंकेसर है, ठीक है, इसका दलपुंज इसके अंदर है, मतलब वो पूरी पंखुड़ियाँ है इसके अंदर है। और जायांग जो आपने देखा था अंडाशय के अंदर इस तरीके से जायांग था, जिसको आप स्त्रीकेसर बोल सकते हैं, है ना, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मतलब दोनों के इक्वल गुण होना इसके अंदर, है ना। तो यहाँ पर जो दिख रहा है हमें ये वाला भाग और ये वाला भाग, इससे हमें समझ आ गया कि करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। बाकी हर एक ऑप्शन में कुछ ना कुछ यहाँ पर मिसिंग है। चलिए आगे बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अच्छा, आप GENERAL SCIENCE की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस चैनल पर जितनी भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, जो कि आपने ईवीएस की क्लासेस बनाई थी या फिर एनसीईआरटी क्लास फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेवन eight तक हमने कंप्लीट किया था, इवन नाइन्थ भी कंप्लीट हो चुका है, है ना, तो वो जाकर भी विजिट कर लीजिएगा ताकि एनसीईआरटी भी आपका साइंस प्रिपेयर होता रहेगा और साथ ही हम लोग Previous Year Paper के GENERAL SCIENCE के क्वेश्चन भी यहाँ पर लगाते रहेंगे, ठीक है। एक निश्चित पैटर्न में एक ही खेत में एक साथ दो या दो से अधिक फसलों को उगाना क्या कहलाता है? आप क्या करें, एक निश्चित पैटर्न को यहाँ पर फॉलो कर रहे हैं, है ना, एक डिफाइनाइट पैटर्न को आप यहाँ पर फॉलो कर रहे हैं, ये क्रॉप रोटेशन कहलाता है। शीतकालीन फसल मिक्स्ड क्रॉप यहाँ पर कहलाती है, इंटरक्रॉपिंग इसको बोला जाता है। तो मैं पहले एक बार आपको चारों मीनिंग समझा दूंगी, फिर आप आंसर कमेंट करके बताइएगा आंसर क्या होता है। फसल का चक्रीकरण, क्रॉप रोटेशन का मतलब होता है मैंने सर्दी में ये फसल उगाई, है ना, गेहूँ वगैरह, फिर गर्मी में ये फसल उगाई, फिर मैंने बारिश के समय ये फसल उगा ली, तो ये क्रॉप का रोटेशन चल रहा है पूरा, है ना, किस समय इस समय किस समय कौन सी फसल उगाना। विंटर क्रॉपिंग का मतलब होता है कि सर्दी के समय में आपने कौन सी फसल उगाई, जैसे आप लोग उगाते हैं ना मटर वगैरह, गेहूँ, सरसों और ये सारी चीज़ें, तो ये विंटर की फसल हो गई, ठीक है। मिक्स क्रॉपिंग का मतलब आपकी जो मर्जी आ रही है आप उस तरीके की फसलों को उगा रहे हैं, ठीक है। आपको लग रहा है ये उगा देना चाहिए, चल जाएगा, ये भी उगा दिया, ये भी उगा दिया, मिक्स्ड क्रॉपिंग होता है, है ना, एक ही समय में एक ही साथ, ठीक है। अब आता है ऑप्शन नंबर डी, इंटरक्रॉपिंग। अंतर फसल का मतलब क्या होता है, मैंने कुछ फिक्स पैटर्न डिसाइड कर लिए कि मैंने अगर गेहूं उगाया है तो उसके साथ मैं एक बार सरसों उगा लेती हूँ, ठीक है। मतलब आपने कुछ फिक्स पैटर्न यहाँ पर कुछ रोज़ डिसाइड कर दिए कि मुझे इसी तरीके से फसलों को उगाना है ताकि आपकी मिट्टी की जो उर्वरा शक्ति है वो यहाँ पर बनी रहे। जैसे हम लोग कुछ फसलें उगाते हैं उसके साथ दलहनी फसलें भी उगा देते हैं ताकि मिट्टी में जो है पोषक तत्व यहाँ पर बनी रहे, भूमि की उर्वरा शक्ति जो है यहाँ पर बनी रहे, फर्टिलिटी यहाँ पर बनी रहे, तो इसको क्या बोला जाएगा, इंटरक्रॉपिंग यहाँ पर बोला जाएगा। अगर ये निश्चित पैटर्न नहीं बोलता, मतलब दो या दो से अधिक फसलें उगाना, तो मिश्रित फसल भी हो सकता है, है ना, क्योंकि आंसर दोनों हो सकते थे, लेकिन इसने क्या बोला, आपने एक पैटर्न डिसाइड कर रखा है कि इस फसल के साथ इस फसल को उगाने से मुझे क्या मिलेगा, मेरे खेत को क्या मिलेगा, फ़ायदा मिलेगा, तो इसलिए आंसर आपका क्या होगा, इंटरक्रॉपिंग होगा, अंतर फसल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन भी है। निम्नलिखित में से कौन सा द्विपार्श्व सममिति है? Which of the following is a bilateral symmetry organism. ठीक है, ये हाइड्रा हो सकता है, ये साइकॉन हो सकता है, ये तारामीन स्टारफिश हो सकता है, ये अर्थवॉर्म हो सकता है। ठीक है, आपके सामने जो है वो अर्थवॉर्म है। आपको क्या बताना है, बाइलेटरल सिमेट्री। क्लास नाइन्थ में आपने गणित में सिमेट्री के प्रकार पढ़े होंगे, बाइलेटरल होती है, है ना, फिर रेडिकल होती है, है ना, फिर हमारी एक सर्कुलर सिमेट्री होती है। अभी आपसे क्या पूछा गया है, बाइलेटरल। बाइलेटरल मतलब कोई भी एक जीव है, आप उसको दो भागों में तोड़िए, उसका ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा इक्वल होना चाहिए, है ना। एक एग्जांपल दे देती हूँ, जैसे कि मेरे सामने अभी बैठी है फ्लाई, मक्खी बैठी हुई है, है ना। मक्खी तो हम सभी जानते ही हैं, तो मक्खी का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार का होगा, कैसे बनाऊँ, ठीक है, ये उसके दो पंख हो गए, ये उसके दो पैर हो गए और ये पंख, है ना। तो अब आपने इसको क्या करा, दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया है, बनी नहीं है बट समझने की कोशिश करिएगा, है ना। मैंने इसको दो भागों में डिवाइड किया, ये वाला भाग इस वाले भाग के इक्वल है, बिल्कुल इक्वल है, देख लीजिए अपने आसपास कहीं बैठी होगी तो मच्छर को भी देख लीजिए। तो ये वाला भाग बायां भाग दाएं भाग के इक्वल है, मतलब ये क्या है, सिमेट्रिकल है। अब इन चार जीवों में से कौन सा सिमेट्रिकल है आप बता दीजिए, है ना। स्टारफिश है, साइकॉन है, हाइड्रा है। उसके लिए आपको ये सारे जीवों का स्ट्रक्चर पता होना चाहिए, बिल्कुल पता होना चाहिए। तो चलिए स्ट्रक्चर के पास चलते हैं। कुछ ये तो इसका रियल डायग्राम है, हाइड्रा का कुछ डायग्राम के थ्रू सीखेंगे। ये हाइड्रा है, है ना, सब पानी का जीव है ये। साइकॉन भी पानी का जीव है, स्टारफिश भी पानी का है, अर्थवॉर्म दोनों पर है, ठीक है, ज़मीन और पानी। चलिए तो हाइड्रा को देखिएगा, बायलेटरल मतलब दो भागों में डिवाइड करिए, मैंने इसको दो भागों में डिवाइड किया। क्या ये वाला हिस्सा इस वाले हिस्से के इक्वल है? बिल्कुल भी नहीं है, नेगेटिव। साइकोन की बात करें तो साइकोन किसी भी प्रकार का हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, इसमें चार भी हो सकते हैं, तो इसको भी दो भागों में डिवाइड करिए। क्या ये वाला हिस्सा ये वाले हिस्से के इक्वल है? बिल्कुल भी नहीं है, है ना। स्टारफिश को डिवाइड करिए, स्टारफिश को डिवाइड करेंगे, क्या ये वाला हिस्सा इस वाले के हिस्से के इक्वल है? बिल्कुल भी नहीं है, है ना। इसमें रेडिकल, सिमेट्रिकल तो होता है लेकिन कौन सा होता है? रेडिकल होता है, है ना। अभी हमसे क्या पूछा है? बायलेटरल पूछा है, ठीक है। अर्थवॉर्म को देखिए, कीड़ा कुछ इस तरीके का होता है, इसको इस भाग में डिवाइड करिए, ये वाला हिस्सा इस वाले के हिस्से के इक्वल है, बिल्कुल इक्वल है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। ये आप देख पा रहे हैं, इसको आप सीधा कर लीजिए, थोड़ा सा घूम फिर के बैठा हुआ है, कुछ इस तरीके का हो जाएगा ये, ठीक है। अब इसको आप दो पार्ट में डिवाइड करेंगे तो बिल्कुल इक्वल हो जाएगा। तो क्या हम ये बोल सकते हैं कि अर्थवॉर्म केचुआ जो है कैसा होता है? बायलेटरल सिमेट्री यहाँ पर रखता है। देखो ये जो मैंने आपको मक्खी का एग्जाम्पल यहाँ पर दिया था, ठीक है, इस फ्लाई का एग्जाम्पल यहाँ पर दिया था, तो इसमें बाइलेटरल सिमेट्री क्योंकि ये वाला हिस्सा इस वाले के इक्वल है। ठीक है, रेडिकल सिमेट्री यदि आप देखना चाहते हैं तो स्टारफिश के अंदर देख सकते हैं, आपको रेडिकल सिमेट्री देखने को मिलेगी। और ये किसी भी प्रकार के एक बैक्टीरिया के अंदर देख सकते हैं, स्फेरिकल सिमेट्री आपको देखने को मिल सकती है। ये होती है जिसने भागों में डिवाइड किया हुआ है, हर एक हिस्सा दूसरे हिस्से के इक्वल होगा, इसको स्फेरिकल सिमेट्री बोला जाता है। ठीक है, और रेडिकल को आप इस तरीके से समझ सकते हैं, ये इस तरीके से ये वाला हिस्सा इस वाले हिस्से के इक्वल, ये वाला हिस्सा इस वाले हिस्से के इक्वल, तो ये इस तरीके से चलता है। तो सिमेट्री के प्रकार होते हैं। अभी किसकी बात करी गई थी, बाइलेटरल की, तो केचुआ और हमारी जो मक्खी होती है ये होते हैं बाइलेटरल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिएगा, हर एक टाइप का इसके अंदर क्वेश्चन है, प्लांट से रिलेटेड है, एनिमल जीवों से रिलेटेड है, ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड है, आपका जो अणु परमाणु है है ना, उससे भी रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर सिक्स वही है। एक गोताखोर एक स्विमिंग पूल को पार करने में सक्षम है, इसके द्वारा पदार्थों के कणों का कौन सा विशेष गुण प्रदर्शित होता है? मतलब एक गोताखोर किस तरीके से जो है स्विमिंग पूल को पार कर सकता है, पानी के अंदर कैसे गति होगी, तो यहाँ पर अणु परमाणु की बात करी गई है। The inter particle forces of attraction in water are so strong, पानी में अंतराणुक आकर्षण बल प्रबल होता है। The inter particle forces of attraction in water are too weak, कमज़ोर होता है। पदार्थ के कण लगातार गति में रहते हैं क्योंकि ये जो कण है ये मूव करते रहते हैं। पदार्थ के कणों को नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता। अब आपको रीज़न बताना है, चलो इंटर मॉलिक्यूल इन सबको हटा दो, इंटर इंट्रा सबको हटा दो, सिर्फ हम लोग ठोस द्रव गैस है ना, सॉलिड लिक्विड और गैस की बात करते हैं और अणु की गति की बात करते हैं, है ना। ये एक जार है, इस जार में ठोस है, ठोस पदार्थ है, ठीक है। अब यहाँ पर जो अणुओं की गति होगी वो काफ़ी कम होगी क्योंकि सभी एक दूसरे से बहुत चिपके हुए हैं, बहुत पास पास है। इसमें द्रव भरा हुआ है, पानी भरा हुआ है, तो अणु जो होंगे थोड़े थोड़े दूर डिस्टेंस पर स्थित होंगे, जैसे कि स्विमिंग पूल पानी के अंदर होगा। गैस में अणु जो है काफ़ी दूर दूर स्थित होंगे। ये वाली नॉर्मल वाली कंडीशन तो हम सभी ने ठोस द्रव गैस की पढ़ी है, है ना। अब यहाँ पर अंतराणुक बल की बात हो रही है। अंतराणुक बल वो बल होता है जो, या फिर इसको इंग्लिश में क्या बोला जाता है, इंटर पार्टिकल, लाइक आप कंफ्यूज नहीं हो तो दो अणुओं के बीच लगने वाला जो बल होता है, है ना, वो अंतराणुक बल होता है। इंटर पार्टिकल, एक इंट्रा पार्टिकल भी होता है। इंट्रा पार्टिकल मतलब उसी अणु के अंदर लगने वाला, ठीक है। तो ये दो अलग अलग होते हैं। अभी अंतराणुक की बात हो रही है तो देखो अब गोताखोर स्विमिंग पूल में गति कर पा रहा है, मतलब वो आसानी से पानी को हटाकर आगे की ओर बढ़ पा रहा है, मतलब वो जो पार्टिकल है या जो फोर्स लग रहा है उसमें अणु क्या होंगे, काफ़ी दूर दूर स्थित होंगे। कंपैरिजन करें ठोस में तो सॉलिड से यदि कंपैरिजन करें तो पानी में अंतराणुक आकर्षण बल जो होता है क्या होता है, कमजोर होता है। दैट्स वाई आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वाहन के पश्च दृष्टि दर्पणों रेयर व्यू मिरर को निर्मित करना चाहिए, कैसा बनाना चाहिए?
The rear view mirror of the vehicle should produce, उल्टा और छोटा प्रतिबिंब दिखाए, अभिवर्धित और उल्टा प्रतिबिंब दिखाए। अभिवर्धित मतलब एनलार्ज करना, एनलार्ज मतलब बड़ा, अभिवर्धित और सीधा प्रतिबिंब दिखाए, है ना, छोटा आभासी और सीधा प्रतिबिंब यहाँ पर दिखाए। अच्छा, सबसे पहले तो हम लोग इस मिरर की बात कर लेते हैं, रेयर व्यू मिरर की यहाँ पर बात कर लेते हैं। ये मिरर कहाँ लगा होता है, आपने आप देखा होगा जब आप कार ड्राइव कर रहे होते हैं तो पीछे देखने के लिए कि आपकी कार के पीछे कौन है, तो कार के बीच में लगा हुआ रहता है, मतलब आप यहाँ पर बैठे हुए हैं और इस जगह लगा हुआ रहता है, ठीक है। इस मिरर को बोलते हैं हम लोग पश्च दृष्टि दर्पण, ठीक है। अब ये क्या करता है कि पीछे से आपकी कार के पीछे कोई कार आ रही है, एक दो तो साइड में लगे होते हैं, ठीक है, ये सेंटर वाला मिरर होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको कैसा दिखाई देना चाहिए, अभी हम लोग उल्टा सीधा कुछ बात नहीं कर रहे हैं, इन जनरल बात कर रहे हैं कि जब आप कार ड्राइव कर रहे हैं तो आपको पीछे का क्या दिखना चाहिए कि पीछे कितनी जगह है या पीछे कोई ट्रक वगैरह आ रही है, है ना। अब ट्रक दिखनी चाहिए आपको। अब देखो ट्रक तो इतनी बड़ी होती है, आपको कैसी दिखनी चाहिए, छोटी दिखनी चाहिए, क्योंकि आपके पूरे मिरर में, क्योंकि आपका मिरर इतना बड़ा है तो इस मिरर में आपको पूरी दिख जानी चाहिए। मतलब जो, अ, हमारा जो ऑब्जेक्ट होगा वो कैसा दिखना चाहिए आपको, छोटा, मतलब आकृति या इमेज आपको कैसी दिखनी चाहिए, छोटी दिखनी चाहिए। अब बताओ कि सीधी दिखनी चाहिए कि उल्टी दिखनी चाहिए। अब मेरी बात सुनो, इसमें क्या होगा कि पीछे से ट्रक आ रही है तो आपको ऐसा, आप ये देखना चाहोगे कि मुझे ट्रक उल्टी दिखाई दे, फिर मैं उसको सीधा सोचूं और बताऊं कि हाँ ये ट्रक है, कि ट्रक नहीं कोई भी दूसरा ऑब्जेक्ट भी हो सकता है। तो अगर वो उल्टा होगा तो डेफिनेटली कंफ्यूजिंग हो सकता है आपके लिए कि ये क्या आ रहा है पीछे से, ठीक है। तो इमेज कैसी दिखनी चाहिए, हमेशा आपको सीधी इमेज यहाँ पर दिखनी चाहिए। इतना क्लियर हो गया, ठीक है। आभासी, अब आपको वर्चुअल प्रतिबिंब दिखेगा कि कैसा क्या दिखेगा, तो हमें हमेशा आभासी प्रतिबिंब दिखेगा, ठीक है। तो आंसर क्या होना चाहिए, देखो अभिवर्तित बड़ा नहीं दिखे, जो इतनी बड़ी ट्रक है उसका केवल छोटा सा व्यू दिखना चाहिए, तो हमें इमेज छोटी दिखनी चाहिए, आभासी दिखती है और कैसी दिखती है, सीधा प्रतिबिंब यहाँ पर दिखता है। उल्टा हमें नहीं देखना है, छोटा हमें देखना है लेकिन उल्टा नहीं देखना है, हमें बड़ा नहीं देखना है, तो ये भी गलत हो गया। आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। अगर आप चाहें तो मैं इसको डायग्राम के थ्रू भी आपको दिखा सकती हूँ यहाँ पर, है ना। कॉन्वेक्स लेंस, उत्तल दर्पण यहाँ पर लगा हुआ रहेगा, ठीक है। कोई भी ऑब्जेक्ट हमारे पास यहाँ पर है, है ना, मान लो ये यहाँ पर आपका ये मिरर लगा हुआ है, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट आपको यहाँ पर कोई भी ट्रक, बस, कार, कोई भी इंसान दिखा आपको, ये प्रिंसिपल एक्सिस मान लेते हैं जिस पर फोकस और पोल सारी चीज़ें होंगे। पढ़े हैं आई थिंक साइंस में आपने ये सारी चीज़ें बिफोर टेंथ ही पढ़ लिया था आपने, मतलब कि एक बेसिक नॉलेज की ही चीज़ें होगी, है ना। GENERAL SCIENCE वही होता है कि टेंथ तक जो भी साइंस आपने पढ़ा वो सारी चीज़ें आपसे एग्जाम में पूछी जाती है, ठीक है। जैसे ही कोई ऑब्जेक्ट आया, ये अपनी कॉन्वेक्स लेंस की इस सतह पर गया इस तरीके से, और इसने कैसी इमेज बनाई, हमारे ऑब्जेक्ट से छोटी इमेज बनाई, और हमें यही चाहिए थी। कैसी हमें चाहिए थी, सीधी चाहिए थी। तो कॉन्वेक्स लेंस के थ्रू कैसी इमेज आएगी, सीधी आएगी। अगर सेम चीज़ मैं कॉन्केव लेंस के साथ करती, अवतल के साथ करती, तो देखो क्या होता।
ठीक है, यदि आप यहाँ पर देखना चाहें तो बिल्कुल इमेज जो है आपकी कैसी बनेगी, ये आपका ऑब्जेक्ट है। ठीक है, अगर ये कॉन्केव लेंस की सतह पर जाती तो इमेज एक तो बड़ी बनती और उल्टी बनती, जो कि हमें नहीं चाहिए। ठीक है, तो हम लोग कॉन्केव लेंस का प्रयोग नहीं करेंगे। ठीक है, मैं यहाँ पर आपको पूरी डायरेक्शन अगर आप देखना चाहें तो ये एरो से आपको पता चल रहा है, ये सतह से जाकर टकराएगा, है ना, तो ये फोकस से होकर इधर जाएगा। ठीक है, फिर ये एक पोल से जाएगा तो ये वापस इतना जाएगा, तो इमेज उल्टी भी बनेगी और बड़ी भी बनेगी, जो हमें नहीं चाहिए। फिर अगर आप प्लेन लेंस लेते हैं, प्लेन मिरर लेते हैं, साधारण समतल कांच जो लेते हैं, तो उसमें ऑब्जेक्ट को जैसा रखते हैं एज इट इज़ जो है इमेज बन जाती, मतलब जितनी बड़ी ट्रक है उतनी ही बड़ी इमेज बनती, लेकिन आपका मिरर जस्ट बिकॉज इतना सा छोटा है तो ट्रक का केवल एक छोटा सा हिस्सा आपको दिखाई देता, या तो उसका मिरर या जो भी आपको दिखाई देता। तो हमें ऐसा नहीं चाहिए, हमें छोटी इमेज चाहिए। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका option number D. I think मेरा समझाना आपको समझ आ रहा हो, फिर भी कोई दिक्कत लगती है ज़रूर से कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा, और ट्राई करूँगी कि और इजी वे में मैं आपको चीज़ें समझा पाऊँ। क्वेश्चन नंबर एट को देखिएगा। वायुमंडलीय नाइट्रोजन पौधों और पशुओं के द्वारा सीधे नहीं ली जा सकती। आप सभी का फेवरेट क्वेश्चन है, साइन हमने ईवीएस में बहुत बार किया है, नाइट्रोजन चक्र की ये बात कर रहा है। मृदा में उपस्थित कुछ जीवाणु और नीले हरे शैवाल नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के अवशोषक के रूप में परिवर्तित कर देते हैं। जैसे कि बस आपको इसमें इतना ही बताना था, अगर नाइट्रोजन चक्र नहीं भी पता है तो भी आप इसका आंसर कर पाओगे। देखो नाइट्रोजन प्रेजेंट है, है ना, वायुमंडल में नाइट्रोजन हमारी प्रेजेंट है सेवेंटी टू परसेंट। अब सीधे तो कोई मनुष्य नहीं उसको ले सकता है, कोई भी पेड़ पौधा है, डायरेक्टली वो जीवों के जो है नहीं पहुंच सकती है, पौधों और पशुओं द्वारा सीधे नहीं ली जा सकती है। तो ये कैसे आती है, मृदा में उपस्थित कुछ जीवाणु होते हैं जो क्या करते हैं, जीवाणु नीले हरे शैवाल जो नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के अवशोषक, मतलब नाइट्रोजन के ही हिस्से होंगे, एन टू किस में कन्वर्ट हो जाती है, नाइट्रोजन के अवशोषक यानी कि नाइट्राइट्स और नाइट्रेट में कन्वर्ट हो जाती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये नाइट्रोजन चक्र है, वायुमंडल में नाइट्रोजन प्रेजेंट है बट कौन यूज़ कर पाएगा, ये किसके थ्रू पहुँचेगी, आप यहाँ पर इसके थ्रू देख सकते हैं। ये तो कुछ जीवाणु है, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है, है ना, इस तरीके से। तो हम लोग यहाँ पर आ जाते हैं, एन ओ टू नाइट्राइट्स और नाइट्रेट के माध्यम से जो है ये क्या होता है, नाइट्रोजन के अवशोषक होते हैं, ये इसको इसमें कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक है, नाइट्रोजन के अवशोषक कौन हो गए, नाइट्राइट्स और नाइट्रेट हो गए। और शॉर्ट में यदि देखना चाहें तो फटाफट से देख लो इसके अंदर, ये नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया जो पौधों की जड़ों में पाए जाते हैं। डायरेक्टली यदि यहाँ हम लोग यहाँ पर आ जाएं, नाइट्रोजन फिक्सिंग सॉइल बैक्टीरिया जो होते हैं ये क्या करते हैं, अमोनिफिकेशन करते हैं, किसका, नाइट्रोजन का। एन टू इन्होंने लिया, नाइट्रोजन का अमोनिफिकेशन करके इसको किस में कन्वर्ट कर देंगे, एन एच फोर में कन्वर्ट कर देंगे। फिर कौन आएंगे, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया आएंगे, नाइट्रिफिकेशन करेंगे, जो यहाँ पर एन एच फोर को किस में कन्वर्ट कर देंगे, एन ओ टू में और एन ओ थ्री में कन्वर्ट कर देंगे। ठीक है, अब ये वापस से क्या होगा, ये वापस से एसिमुलेट होकर कहाँ पर पहुँचेगा, क्योंकि ज़मीन के अंदर है, डेफिनेटली प्लांट रूट्स तक पहुँचेगा, फिर ये प्लांट तक पहुँचेगा और इन प्लांट को क्या कर लेंगे, जीव खा लेंगे, ठीक है। तो ये इस तरीके से वापस ये डिकम्पोज होकर मिट्टी में चले जाएंगे, फिर इसका क्या हो जाएगा, अमोनिफिकेशन हो जाएगा, फिर ये प्रोसेस चलती रहेगी। और नाइट्रोजन कहाँ से मिलती है, एक तो वातावरण में प्रेजेंट है और लाइटनिंग यानी कि बिजली के थ्रू मिलती है, तो वापस से वही बैक्टीरिया होगा और वापस से वही प्रोसेस चलती रहेगी। तो ये पूरा हमारा क्या होता है, नाइट्रोजन चक्र होता है। हालांकि बहुत डिटेल में इसको देखना होता है, बट अभी हम लोग इसको शॉर्ट में देख रहे हैं, ठीक है। बस हमसे यही पूछा गया था कि नाइट्रोजन के अवशोषक के रूप में परिवर्तित कर लेते हैं, कौन है वो, नाइट्राइट से और नाइट्रेट से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन के पास आ जाते हैं। गर्मियों के मौसम में घर की ऊपरी और बाहरी सतह को सफ़ेद रंग क्यों दिया जाता है? मतलब गर्मियों के मौसम में हम लोगों की घर की सतह जो होती है वाइट क्यों होती है? देखो, आपने शायद एक Instagram या एक यूट्यूब पर एक वीडियो काफ़ी वायरल हो रहा है, वो बलून वाला। तो मैं पहले आपको बलून वाला एग्जाम्पल दे देती हूँ ताकि आपके लिए क्वेश्चन करना आसान हो जाए, है ना। देखो, अगर आप धूप के अंदर जाओगे, तेज़ धूप पड़ रही है, वाइट कलर का बलून लोगे तो उसको फूटने में, मतलब धूप की वजह से फूटने में हो सकता है कि वो पाँच से दस मिनट ले, या बहुत रेयर केस होता है कि वो फूटेगा, है ना। बलून अच्छी क्वालिटी की हो, है ना, ऐसा नहीं कि ऑटोमेटिक फूट रहे हो। अगर वाइट बलून है तो वो फूटेगा नहीं है, बहुत समय बाद फूटेगा। ब्लैक बलून जैसे ही उसकी सतह गर्म होगी विद इन वन मिनट वो फूट जाएगा, ठीक है। तो ये वहाँ पर कंपैरिजन, जैसे छोटे बच्चे होते हैं ना, उनको सिखाने के लिए बनाया जाता है कि वाइट, ब्लैक या पिंक कलर लोगे तो कौन सबसे ज़्यादा उष्मा को परावर्तित करता है, कौन सबसे ज़्यादा उष्मा को एब्जॉर्ब करता है, अवशोषित करता है। तो सफ़ेद रंग क्या करता है, उष्मा को क्या कर देता है, परावर्तित कर देता है। इसीलिए गर्मी के कपड़ों में प्रेफर किया जाता है कि आप गर्मी के समय में सफ़ेद कपड़े पहनिए और सर्दी में dark colour like dark blue colour पहनिए, ब्लैक कलर पहनिए, ताकि क्या होगा कि वो उष्मा का अवशोषित करेंगे तो हमारे शरीर में गर्मी बनी रहेगी, ठीक है। तो white surface reflect more heat energy and absorb less heat energy. सबसे ज़्यादा उष्मा को क्या करते हैं, परावर्तित करते हैं और कम ऊर्जा को क्या करते हैं, अवशोषित करते हैं। तो गर्मियों के मौसम में वाइट कलर के कपड़े पहनना चाहिए और सतह भी जहाँ पर आप घर वगैरह में रह रहे हैं सतह भी कैसी होना चाहिए, वाइट होना चाहिए, ठीक है। तो एक ही रीज़न यहाँ पर वैलिड होगा जो कि है ऑप्शन नंबर वन, ये सर्दियों के लिए सही है, ठीक है। चलिए आगे, सस्ते और महंगे वाली बात तो है नहीं, तो सी और डी तो इनकरेक्ट हो जाएगा। डी तो ये बोल रहा था कि अच्छी दिखेगी इमारत, बिल्डिंग हमारी। क्वेश्चन नंबर टेन को देखिए, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पाचन किसकी क्रिया से पूरा होता है? Digestion of carbohydrate, protein and fats is completed by the action of, जो डाइजेशन की प्रोसेस होती है वो आंत्र रस के द्वारा, इंटेस्टाइनल जूस के द्वारा, बाइल पित्त के द्वारा, अग्नाशय रस के द्वारा, पैंक्रियाज जूस के द्वारा या फिर गैस्ट्रिक एसिड के द्वारा, जिसको आप जठर रस भी बोलते हैं, है ना, याद आ रहा है हिंदी में, आमाशय रस के द्वारा। तो देखो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा और इन सब का पाचन कहाँ पर होता है, आंतरस के माध्यम से होता है। तो हम लोग ये बोल सकते हैं ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, मानव कान के लिए श्रव्य आवृत्ति की सीमा कितनी होती है? मानव कान जो है कितने से कितने तक की ध्वनि सुन सकते हैं? बीस से बीस हज़ार, बीस से दस हज़ार हर्ट्ज, है ना, दो हज़ार से दस हज़ार, बीस से दो सौ हर्ट्ज। क्या आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा? जैसे ही आपने मानव कान की श्रव्य सुना आपके मुंह पर बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज आ जाना चाहिए था, ठीक है। हर्ट्ज ध्वनि को मापने की इकाई होती है, दैट्स वाई आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ओके, तो ये आज के सेशन के लिए कुछ टेन क्वेश्चन डिज़ाइन किए गए थे। आई होप कि सेशन आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा। हर एक टाइप का जो क्वेश्चन था ट्राई किया गया है कि आपको यहाँ पर सॉल्व करवाया जाए, कंप्लीट करवाया जाए। सेशन को एक बार ज़रूर से आप सभी अपनी साइड से कमेंट करके बताइएगा। इस, अगर इसी तरीके से एम सी क्यूज़ कंप्लीट करना है तो वो हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। एन सी ई आर टी यदि आप चाहते हैं तो एन सी ई आर टी हम लोग स्टार्ट कर लेंगे। जो भी आपकी डिमांड है या जैसी भी आपका आवश्यकता लग रही है, ठीक है, बता दीजिएगा। ओके, तो फिलहाल सेशन को ओवर करते मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट सेशन में। Thanks for watching.